नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं आपका अपना Ram Ratan Dwivedi, RRD sir, joint director motion education private limited. बेटा मैं आया हूं आपको JEE Advanced 2022 के जो एडवांस पेपर हुआ है उसके केमिस्ट्री के सोल्यूशन बताने, और मैं आज आपको फिजिकल केमिस्ट्री के सोल्यूशन बताऊंगा। मैं आपको पहले पेपर के बारे में बता दूं, पेपर बहुत ही शानदार था, केमिस्ट्री का पेपर बहुत ही शानदार था। मतलब ऐसा पेपर अपने को 2018 में मिला था, 2018 में भी ऐसा ही पेपर आया था, जिसमें फिजिकल में तो फिजिकल है, ऑर्गेनिक में भी फिजिकल है, इनऑर्गेनिक में भी फिजिकल है। मतलब ऐसा लग रहा है कि पूरा पेपर फिजिकल केमिस्ट्री का बना हुआ है। बहुत शानदार पेपर। इस पेपर को अपन ये कह सकते हैं कि बहुत टफ तो नहीं था, लेकिन बहुत बढ़िया पेपर था, बैलेंस पेपर था, लगभग लगभग सारे चैप्टर्स ने कवर भी किए और बहुत ही शानदार पेपर था। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए थर्मोकेमिस्ट्री क्वेश्चन है, थर्मोकेमिस्ट्री बॉम्ब कैलोरीमीटर का ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, two mole of Hg gas is combusted in a fixed volume bomb calorimeter. Fixed volume bomb calorimeter समझ में आ गया, यानी ये कांस्टेंट वॉल्यूम बॉम्ब कैलोरीमीटर की बात कर रहा है। एक्सेस ऑफ O2 से कंबशन कराया गया, 298 केल्विन से 1 एटीएम प्रेशर है और HgO solid बन रहा है। मतलब बेसिकली जो इसकी रिएक्शन है वो Hg gas plus half O2 gas से HgO solid, ये आपको रिएक्शन करानी है बॉम्ब कैलोरीमीटर में। अब आप बात समझिए, कह रहा है टेम्परेचर इंक्रीजेस 298 से 312.8 का टेम्परेचर राइज हो रहा है। क्या मैं यहां से डेल्टा टी निकाल सकता हूं? बिल्कुल निकाल सकता हूं भाई, डेल्टा टी पता चल गया। Heat capacity of the bomb calorimeter, ये हीट कैपेसिटी दी है, और enthalpy of formation of Hg gas, enthalpy of formation हमेशा एक मोल की डिफाइंड होती है, ध्यान रखिएगा, ये 61.32 है। तो अब आप, आप समझते हैं कि भाई इसको जब हमने कंबशन कराया तो कितना हीट इवॉल्व हुई, तो अपन बात करेंगे हीट इवॉल्व, ये होता है सी डेल्टा टी के बराबर। किसके बराबर होता है? सी डेल्टा टी के बराबर। अच्छा, अब ये हुआ कि सी डेल्टा टी, तो सी कितना दिया है आपको बेटा 20 किलो जूल, और डेल्टा टी दिया है 312.8 माइनस 298।
देखिए तो ये जो सी डेल्टा टी आ गया, ये आ गया आपका हीट इवॉल्व्ड, और ये आया 296 किलो जूल। तो हीट इवॉल्व्ड आ गया 296 किलो जूल। लेकिन ध्यान रखिएगा ये जो हीट इवॉल्व्ड आया है ये क्या दो मोल Hg को कंबशन करके आया है। तो अगर हम ये कहें कि भाई heat evolved per mole Hg, तो ये आ जाएगा 296 बाई टू, तो ये आ जाएगा 148 किलो जूल। यानी एक मोल Hg को अगर हम कंबशन कराते तो इतना हीट इवॉल्व्ड होती। अच्छा, अब ये बात आती है कि भाई एक मोल का क्यों निकाले सर ने, क्योंकि लास्ट में आप देखो क्या पूछा है, the calculated standard molar enthalpy of formation. Molar enthalpy, इसका मतलब एक मोल का फॉर्मेशन पूछ रहा है। यानी आप ऐसे समझिए कि ये कांस्टेंट वॉल्यूम पे था तो डेल्टा you not का value minus one forty eight kilo joule आ गया, minus one forty eight delta U naught है कांस्टेंट वॉल्यूम पे। अच्छा, अपने को पता है कि डेल्टा एच इक्वल टू होता है delta U plus delta N G R T. तो यहां से डेल्टा एच नॉट का वैल्यू आएगा minus one forty eight. Delta N G पे जरूर जरा आप ध्यान दीजिएगा कि इसका डेल्टा एन जी कितना आएगा। देखिए ये सॉलिड है तो zero minus one minus half, तो डेल्टा एन जी का वैल्यू अगर हम यहीं लिख दें, डेल्टा एन जी का वैल्यू है थ्री बाई टू। तो यहां से आप देखिएगा minus three by two, R का वैल्यू एट पॉइंट थ्री, टेम्परेचर 298। अच्छा ये 8.3 क्या है? जूल। अपने को यूनिट किसमें रखना है? किलो जूल में। तो अपन ने ये माइनस कर दिया। क्या भाई बात समझ में आ रही है? क्लियर करिए। तो यहां से आप देखोगे कि यहां से जो वैल्यू आप सॉल्व करोगे तो 151.7 किलो जूल ये आ जाएगा आपका डेल्टा एच नॉट। क्या भाई क्लियर है? और इस रिएक्शन का जो आपको रिएक्शन गिवन है, H G gas plus half O two gas gives H G O solid. एक प्रकार से इस रिएक्शन का डेल्टा एच नॉट, क्योंकि हम एक मोल का निकाल रहे हैं तो इसका आ गया minus one fifty one point seven kilo joule. और जो डेल्टा एच नॉट है उसको आप लिख सकते हो delta H naught formation of H G O solid minus delta H formation of H G gas.
ये आ गया माइनस one fifty one point seven, इसका एक्स दिया है माइनस एच जी गैस का फॉर्मेशन क्वेश्चन में दिया था बेटा, एच जी गैस का फॉर्मेशन है 61.32 किलो जूल, तो यहां से आप देखोगे 61.32 किलो जूल, तो यहां x का जो वैल्यू आएगा minus one fifty one point seven minus sixty one point three two, ये आ गया आपका, ये माइनस माइनस प्लस हो गया किलो जूल। क्लियर करिए, तो ये आ गया 90.39 माइनस का, और मॉड ऑफ x पूछा है तो 90.39, ये एग्जैक्ट आंसर आएगा। 90.39 लिख सकता है, 90.4 लिख सकता है, रेंज पे बात होगी तो एडवांस क्या आंसर देता है, एग्जैक्ट वैल्यू 90.39 किलो जूल है। क्या बात क्लियर हो गई? आसान क्वेश्चन है, दो मोल दे के फंसाया है। अगर अपन दो मोल सॉल्व करेंगे तो दो मोल का आएगा, लेकिन बेटा क्वेश्चन में पूछा है मोलर एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, इसका मतलब एक मोल की बात करनी है। क्या भाई क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन है। किसका है? Electrochemistry question. इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में क्वेश्चन में क्या दिया है? कह रहा है ई नॉट वैल्यूज दी हैं आपको। बात जरा समझिए, MnO4 minus से Mn solid का ई नॉट हमें फाइंड करना है। क्लियर? क्वेश्चन में क्या क्या दिया है ये देख लीजिए। MnO4 minus से MnO2 और ई नॉट दिया है इसका 1.68 वोल्ट। फिर आपको देखना MnO2 से Mn plus two E naught का वैल्यू दिया है 1.21 वोल्ट एंड Mn plus two से Mn solid E naught का वैल्यू दिया है माइनस वन पॉइंट जीरो थ्री वोल्ट। अब आप बात जरा समझिएगा, हमारे को इस रिएक्शन का ई नॉट निकालना है। अगर इन तीनों रिएक्शन को आप ऐड करके देखो, फाइनल रिएक्शन ऊपर वाली दिखेगी। देखो इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, फाइनल रिएक्शन आएगी। तो सीधे ई नॉट सेल निकालना है तो N one E one plus N two E two plus N three E three divided by N four, ये लगा दीजिए फॉर्मूला। अब एन वन कैसे आएगा बेटा, देखो प्लस सेवन से जीरो, इसमें एन वन आएगा सेवन, मतलब एन वन मतलब इसको निकालना है, तो यहां प्लस सेवन से प्लस फोर, तो प्लस फोर, तो एन वन कितना हो गया थ्री, यहां प्लस फोर से टू, तो कितना हो गया टू, यहां आप देखोगे प्लस टू से जीरो, इसमें भी टू आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि दिस इज इक्वल टू, यहां देखिएगा तो सेवन से four, three into one point six eight plus plus four से plus two, two into one point two one minus Two into one point zero three divided by seven. Check कर लीजिए, सेवन क्या है फाइनल रिएक्शन में सेवन, क्लियर। तो आप इसको सॉल्व करिएगा तो यहां से आप देखिएगा, करके देख लीजिए बेटा, तो यहां ई सेल जो आया वो देखिए हमको कैलकुलेट करके दिखा देते हैं। तो ये one point six eight into three, one point six eight into three, five point zero four, इधर आ गया टू पॉइंट फोर टू और इधर आ गया टू पॉइंट जीरो सिक्स। ये देखिए, तो यहाँ बात जरा समझिएगा, तो ये वैल्यूज हैं अपने को, इतना आगे वैल्यू रखेंगे तो five point zero four, five point zero four plus two point four two minus two point zero six divide by seven. तो यहां से आप देखिएगा कितना आएगा, ये आ गया seven point this minus two point zero six by seven. तो यहाँ से आ जाएगा आपका फाइव, इधर आ जाएगा माइनस सिक्स में सिक्स जीरो और इधर आ गया four, five point four zero by seven. Clear करिए तो पॉइंट सेवन सेवन वोल्ट करके आंसर आ जाएगा। चेक करिए तो दो, दो डिजिट तक देने थे तो पॉइंट सेवन सेवन इसका आंसर आ गया। क्या भाई बात समझ में आई? बहुत आसान सा क्वेश्चन था। N one E one plus N two E two बहुत बार क्लास में क्वेश्चन कराए गए इस तरह के बेटा। अ सोल्यूशन इज प्रिपेयर्ड, बहुत बढ़िया शानदार क्वेश्चन। मैं आपको बता दूं, जो बच्चे मोशन में पढ़ रहे थे, बता दूं ये अपने रेगुलर टेस्ट का क्वेश्चन है और इसमें डाटा तक चेंज नहीं हुआ, बिल्कुल डिक्टो क्वेश्चन। अपने अभी जो टेस्ट सीरीज चल रही थी एडवांस की, उसमें यही क्वेश्चन मैंने पूछा था और वही बिल्कुल छपा छपाया आप पेपर मिला सकते हैं। तो करा पॉइंट जीरो वन मोल ईच, देखिए H two C O three, N A H C O three और N A two C O three और एन ए ओ एच, सब का पॉइंट जीरो वन मोल है। तो देखिए ये एसिड हो गया, ये आपका बेस एसिड दोनों एम्फोटेरिक होता है और ये बेस हो गया, और इसमें एन ए ओ एच मिला रहे हैं। जब आप सोचो कि जब आप इसमें एन ए ओ एच मिला रहे हो तो एन ए ओ एच तो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड जो होगा उससे रिएक्शन करेगा। तो सबसे पहली रिएक्शन आपकी जो होने वाली है वो ये होने वाली है, और यहां से बनाएंगे N A H C O three. तो यहां से आप देखोगे एच टू सी ओ थ्री का पॉइंट जीरो वन मोल है और इसका पॉइंट जीरो वन मोल है, तो ये दोनों जीरो जीरो हो जाएंगे और ये पॉइंट जीरो वन मोल बन जाएगा। अब आप बात समझिए, point zero one mole sodium bicarbonate बन के आया और सोडियम बाइकार्बोनेट पहले से भी पॉइंट जीरो वन पड़ा था, तो total moles Total moles of sodium bicarbonate आएंगे 0.01 प्लस 0.01 0.02। अच्छा, अब समझो क्या Na2CO3 के मोल 0.01 है, तो क्या ये हो गया बफर सोल्यूशन। क्या हो गया? Buffer solution. और फिर अपन कहेंगे कि जो NaHCO3 और Na2CO3 का ये जो बफर सोल्यूशन हुआ उसका हमें पीएच निकालना है। तो क्या लिखोगे? pH equal to pKa2 लेना पड़ेगा क्योंकि एसिड ये है, plus log salt by salt by acid, salt by acid. तो यहां आप देखोगे pK2 देखना पड़ेगा बेटा कितना दिया था, pKa2 pK1 10.32 दिया है, तो यहां से 10.32 प्लस लॉग सॉल्ट की जगह लिखना है 0.01 और एसिड की जगह लिखना है 0.02, तो यहां से 10.32 माइनस लॉग ऑफ 2, तो 10.32 माइनस, अब देखो लॉग 2 की वैल्यू कितनी दी है, 0.30 दिया है, तो यहां से 0.30 रखोगे तो यहां से आ जाएगा 10.02। ये एग्जैक्ट आंसर है 10.02। क्लियर? अगर आपने 10 रख दिया तो हो सकता है गलत हो जाए, क्योंकि क्वेश्चन में दो डिजिट तक पूछा है डेसिमल के बाद, तो आपने को ये रखना है, दो पॉइंट तक पूछा है तो अपने को आंसर ये रखना पड़ेगा। क्लियर है भाई? आसान सा क्वेश्चन था, आयनिक इक्विलिब्रियम का आसान क्वेश्चन। तो देखिए क्या कह रहा है, 3.74 ग्राम CuNO3 whole twice, यानी कि क्यूप्रिक नाइट्रेट का रिएक्शन Ki से करा रहा है, जिससे अपने को पता है क्या मिलेगा, Cu2I2 I2 KNO3। अगर इसको बैलेंस करें तो 2 यहाँ 4 यहाँ, तो Cu हो गया, इधर अपना 4 KNO3 हो जाएगा, बैलेंस हो गई, यस बैलेंस हो गई। और जो I2 है, क्योंकि बेटा ये एक्सेस में था, तो जो Ki है वो I2 के साथ फर्दर रिएक्शन करेगा और बना देगा Ki का, KI3 का सोल्यूशन, यानी I3 minus KI3। यही है आपका ब्राउन सोल्यूशन। अब ये कह रहा है इस ब्राउन सोल्यूशन में H2S की रिएक्शन करा रहे हैं हम, यानी I3 minus का रिएक्शन S minus two से करा रहे हैं, जिससे I3 minus जाएगा I minus में और S minus two जाएगा सल्फर में, और ये है white PPT. समझिएगा बेटा, तो यहां से आप देखिएगा ये थ्री आई माइनस हो जाएगा और ये हो गया क्लियर, बैलेंस, बैलेंस हो गया रिएक्शन। अब देखो इसका मोल निकालोगे 3.74 बाई कॉपर, इसका मॉलिक्यूलर वेट निकाल लीजिएगा, तो यहां से 63 कितना मॉलिक्यूलर वेट आएगा इसका देख लो बेटा, 63 ये हो जाएगा 14 और प्लस हो जाएगा आपका 48 इंटू टू, तो लगभग 187 आ जाएगा। तो लगभग इसका मोल जो है 0.02 मोल आ जाएगा। तो यहाँ इसका मोल आ जाएगा 0.01, तो इसका 0.01 है तो के I three का भी 0.01 मोल आ जाएगा। क्लियर। अब यहां से इसका 0.01 मोल है तो आप देखोगे कि इसका भी 0.01 मोल आएगा। क्लियर। तो वेट ऑफ सल्फर जो होगा होगा 0.01 इंटू 32, तो 0.32 ग्राम इसका आंसर आएगा। चेक करिए, ठीक है। Dissolving 1.24 gram white phosphorus in boiling NaOH solution. फिर यही बात, रिएक्शन इनऑर्गेनिक की है, मोल लगा है। कहने का मतलब ये कि जब तक अपने को रिएक्शन पता नहीं होगी तब तक आंसर नहीं आएगा। NaH2PO2 plus PH3, ये देखिए ये रिएक्शन है, चेक कर लीजिए। जब तक ये रिएक्शन आपको पता नहीं होगी, ब्लॉक केमिस्ट्री की पी ब्लॉक की रिएक्शन है, तो कह रहा 1.24 ग्राम, तो 1.24 इसका मॉलिक्यूलर वेट होगा बेटा 124, तो ये आ गया 124 से डिवाइड, तो 10 की पावर माइनस टू मोल्स आ गए मोल। अब ये कह रहा है the amount of CuSO4 required completely consume the gas. तो पहले समझते हैं गैस कौन सी है, PH3 gas. तो आप देखोगे एक मोल से एक मोल, तो इसका 10 to the power minus two mole ये बन गया आपका PH3 gas. अब PH3 gas का रिएक्शन CuSO4 से होगा, जिससे बनेगा Cu3P2। Check करिए Cu3P2, तो इसका मतलब यहाँ 3 होना चाहिए और यहाँ 2 होना चाहिए, तो यहाँ मिल जाएगा 3H2SO4। ये देखिए ये रिएक्शन है फाइनली। तो यहाँ पे इसका 10 की पावर माइनस टू मोल है, तो अपने को इसका मोल निकालना है, क्या निकालना है बेटा, अमाउंट। तो moles of CuSO4 required तो ये आ जाएगा three by two into ten की पावर माइनस टू। देखिए तो वेट आ जाएगा, weight of CuSO4 three by two into ten की पावर माइनस टू। अब CuSO4 का मॉलिक्यूलर वेट निकालना पड़ेगा। देखिए Cu का कितना दिया है, 63 दिया है, तो यहां से आप देखोगे 63, SO4 96 होता है SO4 का, तो यहां से आ जाएगा three by two into ten की पावर माइनस टू, ये हो गया सिक्स नाइन नाइन छः पंद्रह। ये देखिए तो यहाँ से ये आ जाएगा कितना आएगा भाई, one point five into one fifty nine into ten की पावर माइनस टू। चेक करिए कितना आएगा। तो यहाँ से अपन मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये आ गया और ये आ गया इंटू टेन की पावर माइनस टू, तो ये आ जाएगा टू पॉइंट थ्री एट ग्राम या फिर टू पॉइंट थ्री नाइन ग्राम। ठीक है, ये आंसर होना चाहिए ज़्यादा, क्योंकि अप्रॉक्स कर देंगे, फाइव इधर से हटा देंगे तो ये नाइन हो जाएगा। ठीक है, टू पॉइंट थ्री एट या टू पॉइंट थ्री नाइन कोई भी आंसर दे सकता है। चलिए देखिए, करा consider the following reaction red phosphorus B R two. इसमें देखिए रेड फास्फोरस बी आर टू, अगर अपन बात करें कि यार रेड फास्फोरस बी आर टू क्या होता है, तो रेड फास्फोरस बी आर टू मिला के पी बी आर थ्री हो जाता है, और पी बी आर थ्री जब अल्कोहल में रिएक्शन करता है तो ओ एच को बी आर में चेंज कर देता है, यानी ये मेजर प्रोडक्ट जो आया ये आ गया C H two B R और बी आर। चेक करिए, करा on estimation of bromine in this using Carius method. देखिए भाई साहब, कैरियस मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है। कैरियस मेथड मेनली यूज किया जाता है हेलोजन का परसेंटेज निकालने के लिए। इसमें होता क्या है, जब कैरियस मेथड में जो ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है उसमें हम एच एन ओ थ्री की रिएक्शन कराते हैं in presence of A G N O three, एक प्रकार से कैरियस ट्यूब लेते हैं और उसको हीट करते हैं, हार्ड ग्लास ट्यूब होता है, that is known as Carius tube. और उसमें क्या होता है, जो कार्बन होता है वो सी ओ टू में ऑक्सीडाइज होता है, जो हाइड्रोजन होता है बेटा वो वाटर में ऑक्सीडाइज होता है। बहुत सारे लोग कहेंगे कि ये पैरा पे बी आर है, ये अलग नहीं होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं एक्चुअली में क्या होता है कि जब इसमें हम इसको जब कन्वर्ट करेंगे, जब कन्वर्ट करेंगे तो सारा सी ओ टू plus water plus AgBr, ये चेंज हो जाता है, यानी सारा का सारा Br change हो जाएगा। ये पैरा वायरा से यहां कोई लेना देना नहीं, क्योंकि हार्ड ग्लास ट्यूब में बहुत हीटिंग कंडीशन में रिएक्शन होती है, इसलिए पैरा से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसका 1 ग्राम लिया है तो इसका मोल्स जो आ जाएगा ये आ जाएगा 1 बाई इसका मॉलिक्यूलर वेट 250 है, तो यहां से आप देखोगे मोल्स ऑफ Br आ जाएगा 2 बाई टू फिफ्टी, यानी कि 1 बाई वन ट्वेंटी फाइव। तो मोल्स ऑफ AgBr आप देखोगे ये आ जाएगा 1 बाई वन टू फाइव। क्लियर? तो यहां से आप देखोगे बेटा, यहां से आप देखना कि यहां से जो वेट ऑफ AgBr आएगा वो one by one two five into one eight eight होगा, वन पॉइंट फाइव जीरो ग्राम। तो ये आपका आंसर हो गया। क्लियर? चलिए सरफेस केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, ठीक है। करा the correct option related to the absorption process. Adsorption process आपको पता है एक्सोथर्मिक होता है, तो कह रहा है chemisorption result in a unimolecular layer. ये आपको याद होना चाहिए, जो केमी एब्जॉर्प्शन होता है वो यूनिमोलिकुलर होता है, तो ये तो परफेक्ट सही हो गया। दूसरा कह रहा है enthalpy change during physisorption is range of 100 to 140। ये गलत हो गया क्योंकि वो 40 टू 80 होता है, ये आपको याद होना चाहिए, बिना याद किए नहीं आएगा। C option chemisorption is endothermic process, नहीं, जो भी एड्सॉर्प्शन होता है वो हमेशा नेट एक्सोथर्मिक होता है, तो ये भी गलत हो गया। And D lowering the temperature favours physisorption process. Simple, अगर टेम्परेचर, अगर सोचो कि अगर एक्सोथर्मिक है तो क्या टेम्परेचर कम करने से रिएक्शन कहां जाएगी, फॉरवर्ड जाएगी, तो क्या ये सही हो गया? तो ए एंड डी जो हुए इसके करेक्ट आंसर हुए। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, match the column type question है, और इसमें काइनेटिक्स का क्वेश्चन है बेटा। बात जरा समझिएगा, थोड़ा समझना पड़ेगा। ग्राफ आपको देखिए, चार ग्राफ बना के दिए हैं, पांच दिए इधर पी क्यू आर एस टी में। तो कैसे करना है देखिए, रेट का वैल्यू दिया है K X, X solid plus X under all possible initial concentration. अब All possible initial concentration की अगर हम बात करें तो एक्स सॉलिड के बारे में तो बेटा कुछ दिए नहीं, बहुत सारी पॉसिबिलिटी होंगी कि एक्स सॉलिड कम है ज्यादा है, तो इसको छोड़ते हैं। अगली मूव करते हैं सेकंड ऑप्शन में। सेकंड ऑप्शन में दिया, अब यहां देखिए where initial concentration of X is much less than, यानी X less than less than X solid, तो इसका मतलब हुआ कि ये वाली वैल्यू निग्लेक्ट हो गई। चेक करिए, जब ये वैल्यू निग्लेक्ट हो गई तो यहां से आप लिखोगे rate equal to K X divide by X solid. अच्छा, एक्स सॉलिड का कंसंट्रेशन क्या होता है, सॉलिड का कंसंट्रेशन क्या होता है, वन नहीं होता, कांस्टेंट होता है। कांस्टेंट होता है तो क्या ये एक प्रकार से के डैश एक्स हो गया, इसका मतलब ये हो गया फर्स्ट ऑर्डर। चेक करिए, अगर ये फर्स्ट ऑर्डर हो गया तो आप देखिए कि फर्स्ट ऑर्डर में half life initial concentration depend नहीं करती। इसका मतलब जो सेकंड का आंसर आया, सेकंड का आंसर चेक करिए, वो एक तो आएगा क्यू, सेकंड का आंसर क्या आएगा क्यू, ठीक है। और भी आगे देख सकते हैं, ये नहीं हो सकता है, सेकंड का आंसर ये भी होगा क्यू टी आंसर आएगा, सेकंड का आंसर आएगा क्यू एंड टी, सेकंड का क्या आंसर आएगा क्यू एंड टी। क्या भाई सेकंड का आंसर क्यू एंड टी हो गया। अब आप बात समझिए कि थर्ड की तरफ मूव करें। थर्ड करा where initial concentration of X are much higher, यानी कि जो एक्स है, जो एक्स है वो आपको दिया है greater than greater than X solid, तो एक्स सॉलिड का वैल्यू निग्लेक्ट हो गया और ये कैंसिल हो गया, तो रेट का वैल्यू के के बराबर आ गया, यानी ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन हो गई। चेक करिए, जीरो ऑर्डर। अगर ये जीरो ऑर्डर हो गई तो एक तो थर्ड की अगर हम बात करें तो थर्ड का जीरो ऑर्डर के लिए ये ग्राफ होता है, तो एस आएगा, थर्ड का एस आएगा, ठीक है, थर्ड का एस आएगा। फर्स्ट भी देख लेते हैं, फर्स्ट में से कोई नहीं आएगा, बिल्कुल, तो थर्ड का एस आएगा। अच्छा, फोर्थ की बात करें, where initial concentration of X is much higher than X solid, तो जब ये कह रहा है एक्स का कंसंट्रेशन सॉलिड से ज्यादा है, इसका मतलब ये निग्लेक्ट, ये कैंसिल, तो क्या यहाँ रेट का वैल्यू फिर के डैश एक्स आएगा, यानी ये क्या ये फर्स्ट ऑर्डर ये भी हो गया, यानी कि फोर्थ का आंसर भी क्यू और टी आएगा। चेक करिए, तो सेकंड का आंसर आना चाहिए क्यू एंड टी, फोर्थ का आंसर आना चाहिए क्यू एंड टी, और थर्ड का आंसर आना चाहिए एस। अब आप फर्स्ट के बारे में कोई कमेंट नहीं, क्यों कमेंट नहीं, पता ही नहीं उसके बारे में कोई, क्यों उसमें करा ऑल पॉसिबल, सारे लेने पड़ेंगे सारे। तो आप देखो सेकंड का क्यू कहां कहां दिया है, सेकंड का क्यू इसमें दिया है, सेकंड का क्यू इसमें दिया है, क्लियर। इसका मतलब या तो आंसर ए है या आंसर सी है, या तो आंसर ए है या सी है। अच्छा, थर्ड का आंसर होना चाहिए एस, तो थर्ड का एस देखो कहां दिया है, थर्ड का एस ये में दिया है, इसमें नहीं दिया, कंफर्म आंसर ए हो गया।
क्या भाई बात समझ में आ गई? सिंपल, क्लियर। पेपर अच्छा था, समझ में आया। तो इस तरह फिजिकल केमिस्ट्री का जो पहला पेपर था मैंने आपको बताया। Thank you.